Hello students, welcome back to Ariser Talent and amazing e learning platform. और मेरा नाम है अमित और आज हम बात करने वाले हैं वापस एक बहुत ही ज़रूरी टॉपिक पर जो आपको अपने एग्जाम में बहुत मदद दिलाएगा। वो है six bad habit of students while studying. पढ़ते समय जो हमारी छह बुरी आदतें जिनसे हमें हमेशा बचना चाहिए और हम गलती कर जाते हैं, उससे हम अपना हार्डवर्क करने के बाद भी पीछे रह जाते हैं। तो क्या है वो सिक्स बैड हैबिट, चलिए हम उन पर बात करते हैं। वो पहली हैबिट जो हमारी है वो है studying विद डिस्ट्रैक्शंस। हम लोग डिस्ट्रैक्शंस के साथ स्टडी करते हैं। हम लोग कभी आपने देखा होगा हम लोग छह घंटे तक पढ़ाई करते हैं, बट हमारी उसमें से जो प्रोडक्टिविटी आती है हमें लगता है हमने सिर्फ तीन घंटे के बराबर पढ़ाई की। तो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि हम अपने इमोशंस पर कंट्रोल नहीं रख पाते हैं। हमें किसी मूवी के बारे में थॉट आ जाता है, हमने क्लास में क्या बात की थी उसके बारे में थॉट आ जाता है। तो आपको देखो नेचुरल है, थॉट्स आना बहुत नेचुरल है, बट बार बार पॉइंट पर आना जरूरी है। तो आपको सबसे पहली चीज जो ध्यान रखनी है कि बार बार पढ़ते समय डिस्ट्रैक्ट ना हो। दूसरा जो हमारा पॉइंट है वो है not asking the teacher for help. आप अपने टीचर से पूछते ही नहीं है। आप क्लास में हेजिटेट करते हैं कि आप अपना हैंड रेस करके, या आप अगर ऑनलाइन क्लासेस भी ले रहे हैं तो आप अपने टीचर से मैक्सिमम सवाल पूछिए। अगर कोई चीज़ नहीं आती है तो वहां पर आगे मत बढ़िए उस सवाल का या उस क्वेश्चन का, या कोई आपको नोट्स के बारे में नहीं समझ आया, आपको कोई कॉन्सेप्ट समझ नहीं आया तो उसके बारे में एक बार जरूर पूछिए। तीसरा जो हमारा पॉइंट है वो है मेमोराइजिंग नोट्स विदाउट अंडरस्टैंडिंग। रट्टा मारने की आदत पड़ चुकी है, सो हमें ऐसा नहीं करना है। आपको सबसे पहले कॉन्सेप्ट को समझना है। कॉन्सेप्ट को समझने के बाद आपको उसको याद करने से ज्यादा अगर समझ के आगे बढ़ेंगे तो आपको बहुत इसमें आसानी हो जाएगी। चौथा हमारा पॉइंट है studying विद रॉन्ग पीपल। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम जो पढ़ाई के लिए हमारे ग्रुप का जो चुनाव करते हैं, जो सिलेक्शन करते हैं, वो बहुत इंपॉर्टेंट होना चाहिए। आप जैसे लोगों में उठते बैठते हैं वैसे ही आपके थॉट्स और आपकी बातें होती हैं। जैसे अगर आप पढ़ने वाले बच्चों के बीच बैठेंगे तो आप उन्हीं के जैसी बात करेंगे। वो हमेशा नोट्स को, कॉन्सेप्ट को, टीचर्स को, इन्हीं सब चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे, तो स्टडी के बारे में बात होगी। तो हमें पढ़ते समय ऐसे लोगों का चुनाव करना है, ऐसे लोगों का सिलेक्शन करना है जो हमारे लिए बहुत यूजफुल हो। अगला जो हमारा पॉइंट है वो है स्किपिंग क्लासेस। स्टूडेंट्स, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हमारा हार्डवर्क अपनी जगह पर एक इंपॉर्टेंस रखता है, बट कंसिस्टेंसी, कंटिन्यूटी बहुत मैटर करती है। तो हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि अपनी क्लासेस को बिल्कुल मिस मत करो। और अगर किसी रीजन से हो सकता है कभी हमारी हेल्थ खराब हो, अगर हम हमारी क्लासेस को स्किप कर जाते हैं तो हमें ये ध्यान रखना चाहिए कि हम उसका प्रॉपर फिर रिवीजन कर पाएँ। तो जो हमारे पांच पॉइंट थे वो हम डिस्कस कर चुके हैं।
इसके बाद लास्ट और काफ़ी सारे इसके अलावा भी पॉइंट्स है, बट मेजरली हमने इस वीडियो में छह ही पॉइंट कवर किए। Not sleeping on time, ये आज के बच्चों की सबसे bad habit है जो हमें नहीं करनी चाहिए। आपने देखा होगा, आप अगर अपने पेरेंट्स से बात करेंगे तो वो आपको अर्ली टू बेड वाला कॉन्सेप्ट सम, समझाएंगे कि आप जल्दी बेड पर जाएं और जल्दी उठें और शाम को वक्त पर सो जाएं। तो आपको not sleeping on time का अगर bad habit है तो आपको इसको छोड़ देना चाहिए। मोबाइल को एक लिमिटेड टाइम तक यूज़ करो, रात को लेट नाइट स्टडीज़ को अवॉइड करो। वैसे हर स्टूडेंट का एक एक अलग टाइप होता है कि वो किसी को रात को पढ़ना अच्छा लगता है, किसी को, ये हमारी चॉइस पर डिपेंड करता है, बट फिर भी आप अवॉइड करो कि आप देर तक जाग कर स्टडीज़ करें, सुबह जल्दी उठकर आप पढ़ाई कर सकते हैं। तो आप बच्चों जल्दी सोना स्टार्ट करो ताकि आपका दिन एक बेहतर तरीके से शुरू हो। ये थे आज हमारे जो छह पॉइंट्स। बाकी इसी तरह के वीडियोस हम लोग आपके लिए Ariser Talent के चैनल पर लाते रहेंगे और आप लोग अपने एग्जाम के लिए लग जाइए। Ariser Talent time to time आपको अपनी क्लासेस में अपने नोट्स, Study Material, test और मोटिवेशनल वीडियोस में आपको सपोर्ट करता रहेगा। तब तक के लिए हमारे चैनल पर जल्दी से लाइक का बटन दबा दीजिए और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को मैक्सिमम शेयर कीजिए। तब तक के लिए बाय बाय।